Hello everyone, welcome to ITLS ACADEMY. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बथुआ के बारे में। बथुआ जैसा कि आप जानते हैं एक साग के रूप में खाया जाने वाला पौधा है और उसी के बारे में, उसके फायदे के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। बथुआ सबसे पहला पॉइंट दिया गया है, बथुआ गेहूं के खेतों में गेहूं के साथ उगता है। ये जो बथुआ है ये गेहूं के खेतों में ज़्यादातर उगता है। बथुआ एशिया महाद्वीप के साथ-साथ ऑस्ट्रेलिया, यूरोप और अमेरिका में भी पाया जाता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमारे भारत में ही बथुआ खाया जाता है, ये ऑस्ट्रेलिया, यूरोप और अमेरिका में भी पाया जाता है और वहाँ भी इसका बहुत बड़े स्तर पर यूज़ किया जाता है खाने के लिए। इसमें विटामिन ए, आयरन, कैल्शियम, फास्फोरस और पोटैशियम, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर, विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। आप देख सकते हैं इसमें कितनी सारी चीज़ें हैं, जैसे कि विटामिन ए है, आयरन है, कैल्शियम है, फास्फोरस, पोटैशियम, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर, विटामिन C, ये बहुत ही ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। जैसा कि आप जानते हैं जो फाइबर्स हैं ये बॉडी के लिए, शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं और यही फाइबर बहुत ही भरपूर मात्रा में बथुआ में प्रेजेंट होते हैं। बथुआ हर सब्जी मार्केट में आसानी से मिल जाता है और देश भर में लोग बथुआ का सेवन करते हैं। आप भी ज़रूर बथुआ को खाते होंगे, लेकिन आपको केवल यह पता होगा कि बथुआ को साग के रूप में खाया जाता है। अधिकांश लोगों को बथुआ के औषधीय गुणों के बारे में ज़्यादा जानकारी ही नहीं है। क्या आपको पता है कि बथुआ एक औषधि भी है और बथुआ खाने से कई रोगों में बहुत फायदा मिलता है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे बथुआ के बारे में दिया गया है, बथुआ अनादि काल से खाया जाता रहा है। ये बहुत ही प्राचीन काल से खाया जाता है, लेकिन क्या आपको पता है कि विश्व की सबसे पुरानी महल बनाने की पुस्तक शिल्प शास्त्र में लिखा है कि हमारे बुजुर्ग अपने घरों को हरा रंग करने के लिए प्लास्टर में बथुआ मिलाते थे।
बहुत ही पुराने समय में घरों को बनाने के लिए, घरों को रंगने के लिए प्लास्टर जो आज आजकल का प्लास्टर जो यूज़ करते हैं, उसकी जगह पे उसको हरे रंग से रंगने के लिए बथुआ मिलाते थे। और ये बहुत ही पुरानी पुस्तक एक है शिल्प शास्त्र, उसमें ये लिखा हुआ है। और हमारी बुढ़ियाँ सिर से ढेरे व फांस या डैंड्रफ साफ करने के लिए बथुए के पानी से बाल धोया करती थी। एक टाइम पे इसको डैंड्रफ साफ करने के लिए भी बहुत यूज़ किया जाता था। पुराने जो बुज़ुर्ग लोग होते थे वो इस चीज़ का यूज़ करते थे। बथुआ गुणों की खान है और भारत में ऐसी ऐसी जड़ी बूटियां हैं। आप देखिए, बथुआ एक नॉर्मल सी बहुत ही आसानी से उपलब्ध है और बहुत ही रोज़मर्रा के टाइम पे खाया जाने वाला एक साग है, लेकिन इसमें बहुत से गुण हैं और ये एक जड़ी बूटी की तरह भी काम करता है। ayurveda के अनुसार बथुआ एक बहुत ही फायदेमंद औषधि भी है। अगर आप बथुआ के इस्तेमाल को करते हैं एक रेगुलर बेसिस पे, आपको बहुत से रोगों का उपचार मिल सकता है बथुआ खाने से। आप बथुआ के इस्तेमाल से कई रोगों का उपचार कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि हरे रंग का यह पौधा आपके कितने काम आ सकता है और आप बथुआ के प्रयोग से किस-किस रोग में लाभ पा सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे बथुआ क्या है। What is bathua in Hindi. Hindi में बथुआ क्या है और बथुआ को क्या कहते हैं। बथुआ एक महत्वपूर्ण तथा स्वास्थ्यवर्धक शाक या जो नॉर्मल भाषा में हम लोग कहते हैं साग है। बथुआ वेजिटेबल है, एक सब्जी है, शाक है। इस पौधे के पत्ते शीतादरोधी या एंटीस्कॉर्ब्यूटिक तथा पूयरोधी होते हैं। इसको एंटी डाईयूरेटिक भी कहा जाता है। बथुए में अनेक प्रकार के लवण एवं क्षार पाए जाते हैं, जिससे यह पेट रोग के लिए फायदेमंद होता ही है, साथ ही अनेक बीमारियों में भी काम में लाया जा सकता है।
आप इस फोटो में देख सकते हैं, इस पिक्चर में बथुआ की फोटो दिखाई गई है। आप देख सकते हैं इस तरीके की छोटी-छोटी सी पत्तियों वाला ये साग होता है। जो बथुआ है, बथुआ का जो वैज्ञानिक नाम होता है, जो साइंटिफिक नेम होता है, वो है चीनोपोडियम एल्बम या इसको हिंदी में केनोपोडियम एल्बम भी कहा जाता है। Bathua vitamin B one, B two, B three, B five, B six, B nine और विटामिन सी से भरपूर है तथा बथुए में कैल्शियम, लोहा that is iron, magnesium, manganese, phosphorus, potassium, sodium व जिंक आदि मिनरल हैं। आप देख सकते हैं कि कितनी सारी विटामिन्स, कितने सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट या छोटे-छोटे से जो बहुत ही कम मात्रा में हमारे शरीर को चाहिए होते हैं, वो न्यूट्रिएंट, वो पोषक तत्व इसमें प्रेजेंट हैं। 100 ग्राम कच्चे बथुए यानी पत्तों में सेवन पॉइंट थ्री, सात दशमलव तीन ग्राम कार्बोहाइड्रेट, चार दशमलव दो ग्राम प्रोटीन व 4 ग्राम पोषक रेशे होते हैं। ये कुछ मात्रा दी गई है बथुए में, जो ज़रूरी, जो बहुत ही पोषक तत्व प्रेजेंट होते हैं उनकी मात्रा दी गई है। कुल मिलाकर 43 या 43 किलो कैलोरी की एनर्जी, इतनी ऊर्जा हमें बथुआ के 100 ग्राम के खाने से मिल सकती है। बथुआ एक ऐसी सब्जी है जिसके गुणों से ज़्यादातर लोग अपरिचित हैं। ये छोटा सा दिखने वाला हरा भरा पौधा काफ़ी फायदेमंद होता है। सर्दियों में इसका सेवन कई बीमारियों को दूर रखने में मदद करता है। बथुए में आयरन प्रचुर मात्रा में होता है। बथुआ न सिर्फ पाचन शक्ति बढ़ाता है बल्कि अन्य कई बीमारियों से भी छुटकारा दिलाता है। बथुआ को गुजरात में चील भी कहते हैं।
बथुआ एक ऐसी सब्जी या साग है जो गुणों की खान होने पर भी बिना किसी विशेष परिश्रम और देखभाल के खेतों में स्वतः ही उग जाता है। एक डेढ़ फुट का यह हरा भरा पौधा कितने ही गुणों से भरपूर है। बथुआ के साग में कई स्वास्थ्य लाभ होते हैं। इसमें पाए जाने वाले पोषक तत्वों में विटामिन ए, आयरन, कैल्शियम, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर, विटामिन C, फास्फोरस और पोटैशियम जैसे तत्व भी होते हैं, जो इस साग को हेल्दी और पौष्टिक बनाते हैं। इसके अलावा इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा होता है और कई स्वास्थ्य समस्याओं में इसके सेवन की सलाह दी जाती है। इसके सेवन से पेट, यूरिनरी ट्रैक्ट से जुड़ी परेशानियों से आराम मिलता है। इस हरी पत्तेदार सब्जी में कई सारे मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं, बहुत सारे मिनरल्स मिलते हैं। जब बथुआ शीत यानी मट्ठा या लस्सी या दही में मिला दिया जाता है तो यह किसी भी मांसाहार से ज़्यादा प्रोटीन वाला व किसी भी अन्य खाद्य पदार्थ से ज़्यादा सुपाच्य व पौष्टिक आहार बन जाता है। जब हम बीमार होते हैं तो आजकल डॉक्टर सबसे पहले विटामिन की गोली ही खाने की सलाह देते हैं ना। गर्भवती महिला को खास तौर पर विटामिन बी, सी व लोहे या आयरन की गोली बताई जाती है और बथुए में तो वो सब कुछ है ही। कहने का मतलब है कि बथुआ पहलवानों से लेकर गर्भवती महिलाओं तक, बच्चों से लेकर बूढ़ों तक सबके लिए अमृत समान है।
यह साग प्रतिदिन खाने से गुर्दों में पथरी नहीं होती। बथुआ आमाशय को या पेट को बलवान बनाता है। गर्मी से बढ़े हुए यकृत या लीवर को ठीक करता है और बथुए के साग का सही मात्रा में सेवन किया जाए तो निरोग रहने के लिए सबसे उत्तम औषधि है बथुआ। बथुए में जिंक होता है। ये भी एक प्रकार का पोषक तत्व है जो कि बथुए में प्रेजेंट होता है। बथुआ कब्ज दूर करता है और अगर पेट साफ रहेगा तो कोई भी बीमारी शरीर में लगेगी ही नहीं, ताकत और स्फूर्ति बनी रहेगी। कहने का तात्पर्य है कि जब तक इस ऋतु में बथुए का साग मिलता रहे, नित्य इसकी सब्जी खाएं। बथुए का रस उबाला हुआ पानी पिएं और यह खराब लीवर को भी ठीक कर देता है। पथरी हो तो ग्रीन जूस में मिलाकर नित्य पिएं तो पथरी टूटकर बाहर निकल आएगी। कुछ फायदे, कुछ क्या बथुए से बहुत कुछ फायदे होते हैं, उनमें से कुछ फायदे हम लोग देखेंगे इस वीडियो में कि क्या फायदे बथुए से हो सकते हैं। सबसे पहला फायदा है दांतों की समस्या से राहत। ओरल केयर, दांतों की समस्या को ओरल केयर, जो दांतों की समस्या से राहत मिलती है उसको ओरल केयर कहा जाता है। ओरल केयर खासकर दांतों के दर्द से राहत पाने के लिए बथुए का सेवन अच्छा माना जाता है। इसके बीजों का पाउडर दंत मंजन की तरह इस्तेमाल किया जाता रहा है। बहुत पुराने समय से इसके बीजों के पाउडर को दंत मंजन की तरह यूज में लाया जाता है।
जब दांतों में दर्द या मसूड़ों में सूजन हो तो यह नुस्खा आजमाया जा सकता है। इसी तरह बथुआ के पत्तों को पानी के साथ उबालकर इसे गरारे करने से भी आराम मिलता है। दूसरा फायदा है बथुए का कब्ज का अचूक उपाय। जिन लोगों को खराब डाइजेशन या लाइफ स्टाइल की वजह से कब्ज की परेशानी होती है, उन्हें बथुआ ज़रूर खाना चाहिए। इससे कॉन्स्टिपेशन में राहत मिलती है। बथुआ खाने से एसिडिटी, लो एपेटाइट यानी भूख ना लगने की परेशानी, डकारें और गैस जैसी परेशानियों से भी आराम मिलता है। अगला फायदा है बथुए का कि ये खून साफ करने में मदद करता है। खून साफ करे। बथुए को चार से पाँच नीम की पत्तियों के रस के साथ खाया जाए तो खून अंदर से शुद्ध हो जाता है। इसके साथ ही ब्लड का सर्कुलेशन भी ठीक रहता है। अगला फायदा है बथुआ खाने का, ये ख़त्म करता है कीड़े। बच्चों को कुछ दिनों तक अगर लगातार बथुआ खिलाया जाए तो उनके पेट के कीड़े मर जाते हैं। बथुआ पेट दर्द में भी काफ़ी फायदेमंद है। अगला फायदा है बथुआ खाने का कि ये चर्म रोगों में भी बहुत फायदेमंद है। बथुआ चर्म रोगों को दूर करता है।
बथुए को उबालकर इसका रस पीने और सब्जी बनाकर खाने से चर्म रोग जैसे सफ़ेद दाग, फोड़े फुंसी, खुजली में भी आराम मिलता है। इसके अलावा बथुए के पत्तों को पीसकर इसका रस निकालें। अब दो कप रस में आधा कप तिल का तेल मिलाएँ और इसे धीमी आंच पर पकाएँ। इसके पानी को पिएँ। इससे चर्म रोगों को दूर करने में बहुत हद तक मदद मिलेगी। कुछ और फायदे बथुए के हम देख लेते हैं। दोष कर्म की दृष्टि से या त्रिदोष जैसे कि वात, पित्त और कफ, इनको एक साथ में त्रिदोष कहा जाता है। तो दोष कर्म की दृष्टि से बथुआ त्रिदोष जिनमें आते हैं वात, पित्त, कफ को शांत करने वाला है। आयुर्वेदिक विद्वानों ने बथुआ को भूख बढ़ाने वाला, पित्त शामक, मलमूत्र को साफ और शुद्ध करने वाला माना है। आयुर्वेद में बथुआ को बहुत ही ज़्यादा मान्यता दी गई है और इसको बहुत से रोगों को सही करने वाला माना गया है। यह आँखों के लिए उपयोगी तथा पेट के कीड़ों का नाश करने वाला है। यह पाचन शक्ति बढ़ाने वाला, भोजन में रुचि बढ़ाने वाला, पेट की कब्ज मिटाने वाला और स्वर या गले को मधुर बनाने वाला है।
बथुए की दो प्रजातियां पाई जाती हैं, एक हरे रंग का बथुआ और दूसरा लाल रंग का बथुआ। अगर बात करें गुणों की तो गुणों में हरे से ज़्यादा लाल बथुआ अधिक उपयोगी होता है। ये लाल बथुआ के सेवन से वात, पित्त, कफ के प्रकोप का नाश होता है और बल बुद्धि बढ़ती है। टीबी की खांसी में इसको बादाम के तेल में पकाकर खाने से बहुत लाभ होता है। नियमित कब्ज वालों को इसके पत्ते पानी में उबालकर शक्कर या चीनी ना मिलाकर पीने से बहुत लाभ होता है। यही पानी गुर्दे तथा मसाने के लिए भी लाभकारी है। इस पानी से तिल्ली की सूजन में लाभ होता है और अगर सूजन अधिक हो तो उबले पत्तों को पीसकर तिल्ली पर लेप लगाएं। लाल बथुआ हृदय को बल देने वाला, फोड़े फुंसी मिटाकर खून साफ करने में भी मददगार है। बथुआ लीवर के विकारों को मिटाकर पाचन शक्ति बढ़ाकर रक्त को बढ़ाता है। बथुआ शरीर की शिथिलता को मिटाता है। लीवर के आसपास की जगह सख्त हो, उसके कारण पीलिया हो गया हो तो छह ग्राम बथुआ के बीज सवेरे सवेरे शाम पानी से देने से लाभ होता है। बथुआ के बीजों को सिल पर पीसकर उबटन की तरह लगाने से शरीर का मैल साफ होता है, चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं।
तिल्ली की बीमारी और पित्त के प्रकोप में इसका साग खाना उपयोगी है। बथुए के काढ़े से रंगीन तथा रेशमी कपड़े धोने से दाग धब्बे छूट जाते हैं और रंग सुरक्षित रहते हैं। अरुचि, अजीर्ण, भूख की कमी, कब्ज, लीवर की बीमारी और पीलिया में इसका साग खाना बहुत लाभकारी है। सामान्य दुर्बलता, बुखार के बाद की अरुचि और कमजोरी में इसका साग खाना हितकारी है। धातु दुर्बलता में भी बथुए का साग खाना लाभकारी है, क्योंकि बथुए में बहुत सी धातु जैसे कि आयरन या लोहा, जिंक, फास्फोरस आदि बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं बथुआ के बीजों को दिखाया गया है। ये बथुआ के छोटे-छोटे से बीज हैं जिनको कि इस तरीके से दिखाया गया है। बथुआ के बीज मार्केट में, बाजार में भी आसानी से उपलब्ध हैं। आप देख सकते हैं बथुआ के बीज की ये पैकिंग है और इसमें बथुआ के बीज आपको आसानी से बाजार में उपलब्ध हो जाते हैं। यहाँ पे ये एडिबल बथुआ सीड, खाने योग्य बथुआ के बीज आपको दिखाए गए हैं और इनमें नो प्रिजर्वेटिव्स, नो केमिकल्स लिखा हुआ है, जिसका मतलब है कि इनमें इनको सुरक्षित रखने के लिए कोई भी बाहरी तत्व नहीं मिलाया गया है और ना ही किसी केमिकल का, ना ही किसी रसायन का यूज़ किया गया है। ये नेचुरल हैं, प्राकृतिक बीज बथुआ के यहाँ पे आपको पैकिंग में भी मिल मिल सकते हैं, आसानी से ये बाजार में उपलब्ध हैं। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। आप ITLS ACADEMY को फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, यूट्यूब पे, व्हाट्सएप पे और लिंक्डइन पे।
बहुत सारे नए वीडियोस और ITLS ACADEMY के नए अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें ITLS ACADEMY को यूट्यूब पे और इंस्टॉल करें ITLS ACADEMY के ऐप को गूगल प्ले स्टोर से। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। किसी भी हेल्प के लिए, किसी भी मदद के लिए या किसी भी जानकारी के लिए कॉल करिए हमारे हेल्पलाइन नंबर सात ज़ीरो आठ ज़ीरो आठ तीन तीन चार पाँच ज़ीरो पर। हमारी वेबसाइट को भी सर्च कर सकते हैं आप, that is W W W dot I T L S academy dot com पर। धन्यवाद।